हेलो दोस्तों लेटर मास्टर में आपका स्वाज़त है मैं आपका दोस्त निशान आज पीर आपके साफने एक नए वीडियो और एक नए लाफटप के साथ आज हम ले किया है डिनोवो ने जो अपरी ही लाँच किया है अपनी गेमिंग सीरीज में लीजन 16 सीरीज का लाफटप जी हां मैं आपको दिखाता हूं डिनोवो ने लीजन 16 में लाँच किया बड़ी आई कॉन्फिकेशन के साथ आई 713 जनेशन प्रोसेसर है 16 GB की रहे में 1 TV SSD और RTX 4060 में 8 GB ग्राफिक कार्ड लिनोवो ने अपने इस लापटप में दिया फुल्ली लोड़ीड मशीन है अगर मैं स्क्रीन की बात करूं सब जो भी मैं बात करूं सब कुछ फुली लोड़ीड है अभी हम बात नहीं करें पहले हम लापटप को उपन करतें दिखाते हैं विजिट करिएगा आपको डिस्काउंट जरूर मिल जाएगा और अगर बने से पहले हम आपको यह कह दो अगर आपने अभी तक हमारा लापटप मास्टर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरू कर लीजिएगा बैल आइकन जरूर प्रेस करने जब कि वीडियो अफ्लूड करते है तो आपके पास नोडिफिकेशन सबसे पहले पहुंद आता है तो चलिए दोस्तों आके पर दे करते हैं लापटप को अन्बॉक्स कर दिया है जैसे कि हम नाप्टप में आपको मिलती है प्रीण पावर कोड और एक एडडप्तर अडप्टर की बात करेंगे बहुत हेवी अडप्टर आप इसे कह सकते हो 230 वाट का इसका पावर अडप्टर है देखें गेमिंग लाप्टप है तो हमेशा याद रखेगा नॉर्मली जो अगर हम बात करेंगे जो योगा सीरीज जितने वेट के आते हैं उसने वेट का तो यह सिर्फ अडप गेमिंग ले रहे हैं गेमिंग लाप्टप देख रहे हैं तो इसकी बारे में बिल्कुल भी मत सोचीगा कि आपको लाप्टप स्नीक मिलेगा हा लेकिन फिर भी अगर मैं इसके वेट की बात करूं तो अप्रॉक्सिमेटली 2.4 kg का यह लाप्टप है जो लिनोवन इस गया ह लाइट वेट है आप यह मैं सुचीगा लाइट वेट है कि 1.4 1.5 kg आते हैं गेमिंग लाप्टप के हम सीरीज देख रहे हैं तो गेमिंग लाप्टप के अंदर यह लाइट वेट ही काउंट होता है अगर मैं इसकी बैक साइट पे अगर आप देखेंगे तो वेंटिलेश है इसको लाप receptors क्लिए तो चलिए दोस्तों आगे पढ़ते हैं पहले ऊपन किरिक्टप एक हाथ से ओपन होता है नियुगर हो गया था व करेंगे कि तो अब तो इसमें पर दिखाए को सब वेंटिलेशन है एक पोत है आपका Kart Reader सिर्फ एक ही पोर्ट आपको यहां पर दिखाई दे रहा है का डिडर साथ एक चोटा बटन हो दिखाई देगा जो इशटर है बेसिकली आपके वैपकाम का अगर आपने वैपकाम यूज नहीं करना तो आप इसके तुरू क्यामरे को बंद कर सकते हैं लाप्तॉप के राइट साइट में भी देखेंगे अगर आप तो आपको सिर्फ तीनी पोर्ट दिखाई देंगे दो हैं यूसबी टाइप सी 3.2 जैन 2 जी हां दोनों ही सपोर्ट करते हैं डाटा ट्रांसफर और डिस्पले पोर्ट 1.4 जिसमें से एक पोर्ट है वो पावर डिलीवरी भी देता है अप टू 140 वाट की पावर डिलीवरी भी आपको देता है अगर आपने अपने मोबाइल को भी चार्ज करना हो आप इससे कर सकते हैं एक पोर्ट आपको मिलता है है एडफोन का माइक्रोफोन कॉम्बो जैक है बेसिकली 3.5 आपके हेडफोन स्पीकर्स लगाने के लिए लाफटोप गेमिंग लाफटोप मोस्ति हमने देखा बैक साइड में भी पोर्ट होते हैं तो बैक साइड में इसके सारे पोर्ट में दे रखे हैं अगर आप बात करेंगे तो सबसे पहला पोर्ट है वो चार्जिंग का है हैं से ही मुस्ति लोग प्ले करना पसंद करते हैं साथ में आपको मिलते हैं दो यूसबी 3.2 जैन 2 दो यूसबी में से एक यूसबी नॉर्मल है और जो दूसरा यूसबी है वो आलवेस ओन है पावर हमेशा ऑलवेस ओन रहती है अगर आपका लाफटोप बंद भी है तो भ 13620H प्रोसेसर 13620H प्रोसेसर देख हमेशा गिनिंग लापटप के अंदर आपको मिलेगा ही मिलेगा अगर आप बेस स्पीड की बात करेंगे तो 2.4 GHz इसकी बेस स्पीड है और टर्गो बूस्ट टेक्नोलिक के साथ यह प्रोसेसर आता है और बूस्ट अपके यह 4.9 GHz तक जाता है नैनोमीटर की बात करेंगे तो 10 नैनोमीटर का आपको इसमें प्रोसेसर मिलता है कोर्स की बात करेंगे 10 कोर है और मैं आपको बता दूँ इसके अंदर 10 कोर्स में 6 जो कोर्स हैं और 4 कोर्स हैं और 4 कोर्स हैं वो efficient कोर्स हैं तो जो 2.4 GHz minimum speed है वो 4.2.4 GHz वो performance क की है और maximum speed 4.9 GHz 6 कोर्स की ही है जो 4 हमारे efficient कोर्स हैं उसकी जो minimum turbo push speed है minimum speed clock speed हम जिसके बात करेंगे तो 1.8 GHz है और maximum 3.6 GHz ही आपको मिलती है कभी भी आप इसमें इसमें प्रोस के अंदर हम में performance कोर्स ही देखते हैं logical processor की बात करेंगे तो 16 है और L3 cache की बात करेंगे तो 24 MB आपको L3 cache मिलती है processor heavy है जो लिनवो ने अपनी इस laptop में दिया है बात करेंगे RAM की तो 16 GB RAM है DDR5 इसमें 5200 MHz देखे DDR5 आपको 4800 भी आती है लगे इसमें 5200 MHz लगी भी है दो slots है दोनों के दोनों used है dim slot में है यानि आप upgrade कर सकते हैं बागी जब अब laptop को physically open करके आपको दिखाएंगे इसका back panel तो आपको ज्यादर क्लियर हो जाएगा डिस्क की बात करते हैं Samsung की SSD लगी भी है 1TB की 4.0 इसमें SSD आपको मिलती है जिसकी capacity 954 GB है graphics देखें ये तो USB graphics है जो shared memory में काम करता है इसके लिए gaming laptop नहीं बना ये हल laptop में आपको देखने के लिए मिल जाएगा जिसमें जो अगर आप Spectre सीरीज या लिनोग या योगा सीरीज भी लेते हैं तो उसमें भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा जो हमारा gaming laptop बनाता है इस laptop को gaming laptop बनाता है वो होता है NVIDIA GeForce RTX 4060 laptop जिसकी dedicated GPU है 8 GB DDR6 shared 7.9 GB total 15.9 GB है अगर मैं इसकी TGB की बात करूँ तो अगर हम यहाँ पर देखते हैं graphics की settings में अगर हम जाते हैं तो आपको देखने को मिलेगा जो maximum graphics power 140 watt है जी हाँ नॉमली हमने 95, 120 है लेकिन इसमें 140 watt आपको इसकी जो maximum graphic power दिखा रहा है जो काफी heavy है जो configuration की voice अभी आप सुन रहे थे वो हमने इसी laptop के mic से record करी ही थी सिर्फ इसी ही है कि हमें इसके mic की quality में पता चल जाए लेनोवो इसके अंदर आपको 16 इंची का WQXG8 डिस्प्ले देता है जिसका resolution 2560 y 16-handed आपको मिलेगा IPS डिस्प्ले है 300 nits के साथ anti-glare display आपको मिलता है और सब्सक्र बड़ी बात 100% sRGB आपको इसमें मिलेगा और रिफ्रेश चेट की बात करेंगे तो 165 हर्स का रिफ्रेश चेट है नॉर्मली लाफ्टों में 144 का आता है इसमें आपको 165 का रिफ्रेश चेट मिलेगा लो ब्लू लाइट के साथ इसके अंदर आपको फुल एच्डी 1080p कैमरा मिलता है इसचेटर के साथ विद डूल एरे माइक्रोफोन के साथ चली दोसों समय आगे है लाफ्टाप का बैक पैनल ओपन करनेगा बैक पैनल ओपन करके आपको दिखाते हैं लाफ्टाप में अंदर क्या-क्या पार्स है और हम क्या-क्या अपग् फैन हमेशा होते ही है एक प्रोसेसर के लिए होता है और एक ग्राफिक्स के लिए क्योंकि ग्राफिक्स भी हीट करता है इसलिए उसके फैन के लिए अलग से जुरुत होती है यह आपको रैम अभी दिखाई नहीं दे रखी वह कवर है कवर कर रखेनों ने इसके नीचे 288 GB की रैम लगी है जिसको आप अपगेट कर सकते हैं लेकिन दोनों आपको रेमोप करनी पड़ेगी उसके बाद ही आप अपगेट कर पाएंगे यहां आपको एक SSD दिखाई दे रही है वन टीवी की समसंग की हार्डिस लगी है SSD और इस पर एक और है आप यहां पर देखेंग क्योंकि गेमिंग लफटाप से काफी लोग स्टोरिज की डिमार्ड करते हैं आपको वाइफाई दिखाई देगा वाइफाई आपको 6E और Bluetooth 5.1 आपको इसमें मिलता है वैटरी है बैटरी 60 सौरी 80 वाट की आपको 80 वाट की आपको 80 वाट की बैटरी आपको इसमें मिलती है साथ में दो दो वाट की आपको दो स्पीकर्स भी मिल जाते हैं जो लिनोवो ने इस लाफटाप में लगाई दोस्तों आज हमने अन्बॉक्स किया लिनोवो लीजन 16 जी हां आई 730 इन जनेशन में पड़ा लेटेस प्रसेसर अभी इसके उपर 14 जनेशन में देखने को नही सकते हैं लगा सकते हैं स्क्रीन देखी स्क्रीन भी 100 परसेंट sRGB हमें देखने को मिली 300 नेट्स के साथ और सबसे में अगर मैं इसे रिव्यू की बात करूं तो देखें कोन्फिकेशन वाइस यह लाग तो कहीं से भी आपको कम नहीं दिखाई दे रहा है मैं सोच रहा था कि इस पे कहां कमी निकालूं कहां पर कमी हो लेकिन मुझे कहीं पर भी कमी दिखाई नहीं दे दी प्रोसेसर इसका है यूजर एंब इसकी है आप अपगेड कर सकते हैं 64 GB तग भी आप इसको लेके जा सकते हैं आप SSG अपगेड कर सकते हैं स्क्रीन क्योंकि नॉर्मली क्या होता है कि काफी मैंने लापटप को अनबॉक्स किया है तो उसमें देखते हैं कि स्क्रीन हमें मिल जाती है 45% एंटे स होती है इसके अंदर आपको SRGB भी 100% मिल गया आपको ग्राफिक्स भी 8GB मिल गया और आपको क्या चाहिए तो मैं इसकी बॉर्डिंग भी 1st class है मेरे को समझ में नहीं आपा रहा कि मैं इसकी कमी कहा निकालों देखिए अगर आपको वेट की प्रॉब्लम नहीं है तो यह सब से perfect laptop है इस configuration के अंदर अब आप price सोच रहोंगे price किया है अगर एक ऐसा laptop जिसकी कमी नहीं निकाल पाए है जिसकी configuration में कहीं कमी ना कर पाए तो pricing भी बड़ा ही decent आपको मिलेगा जिहां दो लाग आप सोचेंगे है दो लाग laptop के अंदर तो फिर तो यह बहुत मैंगा ऐसा नह कहीं भी आपको मिल जाएगा दिके इस price band के अंदर इस configuration का price मुझे देखने को नहीं मिलता है हाँ अब price और के अंदर बाकी companies भी ले आए तो मैं उस वारे में नहीं कह पाऊंगा पता चला आप video मेरी मैं आज video बना रहा हूंगा आप video देख रहे हो मेरी 6 मिने बाद यह साल प्राइसिंग का मैंने आप से discuss करी लिया मैं आपको warranty में बता दू लिनो वह इसके साथ आपको one year on site warranty देता है अगर आप अफगेड करने चाहें तो आप अफगेड कर सकते हैं अगर आप accidental damage production में आपको बता दू क्या होता है अगर आपका laptop damage हो जाए screen टूड जाए body टूड यानि accidental damage production नहीं है तो आपको warranty नहीं मिलती है लेकिन अगर आपने accidental damage production ले रखा है तो आपको damage की भी warranty मिलती है और एक चीज़ और याज रिखेगा मैं हर वीडियो में आपको बताता हूं कभी भी किसी भी कंपनी का आप laptop ने अगर उसकी warranty extend करानी है या accidental damage protection लेना है तो इसकी बात करते हैं चाहिए Dell हो चाहिए Lenovo हो या HPO जो भी accidental damage production देते हैं उसमें वो कोई भी extra charge नहीं लेते हैं अगर आपके screen damage होती है अगर आपके 12,000 लगे हैं पहली बात तो उसमें आपके लगेंगे ही नहीं क्योंकि आप company call करेंगे वह आके screen change करके चले जाएंगे आप आप third party लेते हैं तो वह आपके पास दो महीने पास करेंगे जी आप इसकी 50% value रह गई तो आप इसे repair करा लो बाहर से हम उसकी reimburse करेंगे वह आपके लिए कापी फैक्टिक होता है इसलिए जब भी अवाल डिले हमेशा company store से की company की लीजेगा company store से की लीजिएगा इस पे एक बात और बता दूँ मैं आपको लिनवो इसके रात वान यर का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब भी कर दीजेगा बैल आइकन जुरूर प्रैस करेंगा क्योंकि बैल आइकन प्रैस करेंगे जो भी हम वीडियो अप्लोड करेंगे उसका notification आपके पास सबसे पहले पहुँच जाएगा आगे हम ऐसी वीडियो बना